सबसे पहले क्या करना होगा आपको यहां पर मैंसेज का ओप्सिंस देखने को मिलेगा यह वला तो आपको इसको इस तरीके से प्रेस करके रखना है प्रेस करके रखने के बाद आपको इस तरीके का आइकन का ओप्सिंस दिखेगा इस पर क्लिक करना है क्लिक करने के बाद आपको यहां पर एक ओप्सिंस देखने को मिलेगा जिसको बोलता है स्टोरेज पर जाने के बाद यहां पे storage clear option दिखेगा तो इस पे click कर देना है click करता ही आपको इस पे click कर देना है okay करता ही आपका जो problem है वो fix हो जाएगा तो guys कैसा लगा वीडियो प्लीज कमेंट में चुब बताएगा और फिर भी कोई सवाल गुबाल होता है तो मुझे आप मुझे comment कर सकते हैं मैं definitely आप लोग का reply जरूर करूँगा बिलते हैं ऐसे वो interesting वीडियो के साथ तब तक के लिए नमस्कार and goodbye take care